नमस्कार दोस्तों आज को हमारा वीडियो है यह है मेरे गोपरो के वीडियो के कंटीनेशन है तो गोपरो को यूज करके मैंने एक ट्रिप किया था और जब मैंने उस ट्रिप का आओडियो सुना तो मुझे कुछ डिफिकल्टी भी ती तो गोपरो और आइट्यो माइक को ले तो गाइज आज का जो हमारा वीडियो है वो मेंली फोकस्ट है हमारा यह जो Green Arrow का Bluetooth माइक है इसको हम गोप्रो के साथ कैसे कंफिर कर सकते हैं क्योंकि मैंने बहुत रिजर्च किया था तो मुझे कोई ऐसा कंपाटिबल वायरलस माइक नहीं मिला ता यह जो गोप्रो के साथ इसली कनेक हो जाता हूँ वायर्ड माइक बहुत सारे मिलेते जो हम इससे कनेक कर सकते हैं तो आज हमारे बास तीन कॉंपोनेट हैं जिसको लेक इस प्रोड़क्त में आपको अपने इसी विलॉप के डिस्कुप्शिन में ले दूँगा तो इसको एक बार उपन करते हैं कि इस प्रोड़क्त में आता क्या है हमारे पास यह बैसिकली तीन कॉंपोनेंट है दो माइक है और एक है रिसीवर और इसके अलावा एक ही मैनुवल आता है बहुत एज़ी अपस्कों कर दो गया आपके पास है इनकेश यह अनकले रहा आप और इसके अलावा यह एक केविल आती है हमारे पास यह है आप इसके डू आउटलेट है तो अब यह तीनों जो हमारे दो माइक रेक रिसेवर यह तीनों जो हमारे पार्ट से यह तीनों हमारे यूज़े से चार्ज होते हैं और इसके अलावा इसके अलावा यह दो कनेक्टर है इनका काम किया है इन कनेक्टर का काम यह है कि जब आप रिकॉर्डिंग कर रहे हो तो आप इंस्टेंटलि अगर उसका आउट-पुट सुनना चाहते हो तो यह मेरा माइक है माइक का पसको अनेक्ट करो और यहां पे यह जो 3.5 mm का जो पिन् प्रोपर फोरी है कि नियों तो बेसिकली अभी हमारे डेमो के लिए हम यह दो इस पूरी पैकिंग के बाकी कॉंपोनेंट में आप अगर तो में लिए सब चीजे हैं जो अब हम प्राइ करने वाले इस तो मैं क्या करता हूं पहले यह जो मेरा माइक अड़क्टर है इसको ग अगर जा चैब अब करता हूं और मैं इस पर रिकॉर्डिंग करता हूं इसके सामने वेटके भी और मैं एक गुसरे रूम में चला जाओगा तकि डिस्टेंस में भी आपको पता चेल जाए कि बिना एक्स्टेनल माइके गोप्रो औडियो को कैसे कैप्चर करूं उसके बाता हूं इस नहीं कर दिया है और अब मैं क्या दराघाए हो जो को रिकॉर्डिंग रूरूरे कि वीडियो मोड़ी और इस तो अब जो भी मैं बात कर रहा हूं वो हमारे इस प्राइमरी वीडियो में तो और तब हम देखते हैं कि गोप्रो हमारा कैसे वाइस परेटी को एक अब मैं चला गया हूं फोड़े दिस्टेंस पे चला गया हूं दूसरे रूम पे चला गया हूं I am not sure कि मेरी यह आवाज गोप्रो पर रिकॉर्ड हो रही है कि नहीं हो और इतना I think sufficient है अब मैं वापस आजाता हूं कि वापस आगया हूं अपनी सीट पे और यह करीब 37 सेकिंड का वीडियो बनाए गोप्रो का इसको यह पर एंड करते हैं तो यह था हमारा वर्जिन वन जो मैंने कि बिना किसी एक्स्टेनल माइक पर यूस किये गोप्रो में रिकॉर और माइक अड़क्टर पर यह जो मैंने यह ग्रिनेरो का जो माइक मुलाया है इसके रिसीवर को इसको करना कैसे है यह गोप्रो का जो बैटरी वाला बॉक्स है इसको फोल देते हैं तो यह हमने इसको ओपन किया है और यह आप देखने हूँ है टाइप-C को इंजक्त करने माini का प्रोविजियन है टो हम व्हींते है इस अड़ूप्टर को मे यहां पे कर दीख हूँ अपलाये ह touch मैं अड़क्टर को मैंने गोप्रो में कर दिया है 3d और यह अधुटर पर प्रोविजन है कि हम 3.5 mm का जो पिन है उसको इंजक्ट कर सकते हैं और यह पिन हमारे पास आया है जो इस पर पर तो पहले हम इसको अन कर ले देखिए आप यह यह पावर का बटन है मैं इसको प्रेस करता हूं तो इलाइट बिलिंक करने लग गई है इसको थोड़ा करेंगे तब यह प्रॉपर ली इंसर्ट हो जाए और अभी आप देख रहे हो जैसे कि यह बिंक कर रहा है मैं तब यह दिमांड कर रहा है कि कोई माइक जो इससे पेर हो सकते हैं अब यह हमारा माइक है मैं के पावर बटन को अन करता हूं यह दिखिए अब यह बेर ग्रिन लाइट जिल गई है और इसने बिलिंग करना कर दिया मतलब अब यह पेर हो आप तो मैं क्या करता हूं इस माइक को यह तो मेरा फोन का माईक है जिससे रिकोर्डिंग हो जिस बटा दिए अब मैंने गोपर वाला जो माईक है इसको अप्लाई कर दिया ह तो अभी मैं एक वीडियो आन परदाउंस पे अब वीडियो हो गया है इस पर स्टार्ट और अभी मैंने माइक अपलाई कर रखा है और मैं बैठा भी माइक से अपने गोप्रो कैमरा के अपने बैठा हूं तो यह दोनों हे वर्जन में कैप्चर करनी है अब मैं इसी वीडियो में दोनों को अटेज करता हूं तो आप डिफ्रेंस को खुद अपने आपसे एसस्मेंट कर सकें कि यह कितना यूस्फुल है अब इसको अगर आप यूस करते हैं तो अगर आप गोप्रो की शूटिंग कर अब आपका परफस वाल्ब को बैया लेगे कि अब अब मैं क्या करता हूं कि मैं दूसरे रूम पर जाता हूं और यह वेरिफाइब करेंगे कि इसकी वास्टी ठोड़ी डिग्रेट होती है कि मीफ होती है और बोलता रहता हूं अभी अभी मैं चबागे रहों दिस्टेंस मअधर छुला हूं रही डिस्टेंस पर चला गया हूं अभी आरmb दूसरे बून पर जला गया हूं अब वापस आ जाता हूं ब्लैया फोरस पर आप पर blossom मिंदometer करका है और अभी मैंने मैं काऊपलाई कर रखा है और मैं बैठा भी माई अपने गोप्रो कैमरा के सामने बैठा वाओं तो मैं क्या करता हूं अगें सेम डिस्टेंस पर जाता हूं और कुछ बोलता रहता हूं ताकि आपको यह आइडिया लग जाए कि मेरी वाइस क्वालिटी डिस्टेंस के साथ कम हो रही है या ज्यादा हो यह स्टेबल है तो मैं अभी उतने डिस्टेंस पर हूं मदल दूसरे रूम पर चला गया हूं और मैं वापस आता हूं अपनी डेस्क पर आता हूं तो अब मैं वापस अपनी डेस्क पर आ गया हूं तो सेम डिस्टेंस मैंने कवर किया है बिना इस डिवाइस के और इसमें जो बटन जो पावर बटन में आपको दिखाया था आप स्पाउंड करने लिए होता है तो इसमें नॉस देशनेशन का फीचर है वो भी आप इसी से अपलाईगर सब्सक्राइब हो जाता है तो वह वीडियो भी शायद आपको प्रिक लगें अब आज आते हैं इस प्रोड़क्ट के प्राइस के बारे में यह प्रोड़क्ट मेरे को पड़ा था तो इसलिए मैंने पॉइंट पॉइंट इस वीडियो को रखा है और अगर यह वीडियो को लाइक करें चैनल में अगर आप स्काइम आए हैं तो अब इस वीडियो करते हैं और मिलते हैं एक नेक्स वीडियो में आश्क्राइब